उत्तर प्रदेश की 14 सीटों पर मद्दान शुरू हो गया है देश भर की 50 सीटों पर वहीं जहां पर हम बात आज के मद्दान की करें तो बेहत महत्पूर्ण है क्योंकि इन 14 सीटों पर कई सारे दिगज है जिनकी किस्मत दाव पर लगी है इन 14 सीटों पर कई जगा दिगजों में काटने की रड़ाई है इन 14 सीटों में उत्तरफिनेश की राजधानी लखनव भी है सोन्या गांदी का संसदे शेतर राय बरेली है राहूल कांधी का संसेदे श्यत्र मैटी भी ए SMPS धरूरी है लगातार हमारे साथ बने हुए है हमारे तमाम रिपोर्टर्स भी हमारे साथ भने हुए है जिनके साथ हम खाच दर्चा करेंगे इस वक्त हमारे साथ स्टूडियों में एके मिश्रा साब भी आ गए पुलिटिकल एनलेस्ट ने लगातार मेरे साथ कई बार चर्चा में रहते हैं वेबाग अपनी डाय रखते हैं हमेरे कि 47 भी कहते हैं हमार साथ मौसे नेदर लखनौव से बने हुए है बीरोचीफ साथ हमार साथ करन बने हुए सब्सक्राइब करन सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे कौशामवी क्या क्या रहा है किस तरह की तस्वीर आ रही है मद्दान को लेकर दिखाईए मद्दान को लेकर के रहे हैं और उस्ता है ने दिखाईए जुए मद्दान को लेकर के विए और शुखाईए ब्सक्राइब करने दिखाईए बिल्कुल आपके पास आएंगे करन बहुत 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 शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए मौसिन आप लखनो की अगर हम बात करें चुंकि अपने जिक्र किया 2014 का भी जो रीता वागुणा दोशी चुनाव लडी थी आज बीजेपी में हैं अब आज राजनात सिंग वर्सिस पूरम सिना वर्सिस आचारी प्रमूत करिशनम की लिलाई है लखनो क्या क्याता है कुछ लोग भी आपके साथ अगर जुड़ गए हो तो उनसे कोशिश करें बाचीत की अगर दिल्ली का रास्ता पहुंशना है आसानी के साथ तो उत्तर पदेश को जीतना बहुत जरूरी है क्योंकि 80 लोगसभा सीटें यहां से आती है और खास बात है कि आज 14 लोगसभा सीटों पर यहां पर चुनाव होने जा रहा है रादना सिंग ग्रिह मंतरी दूसरी बार यहां से चुनावी मैदान में है अटल विहारे वाश्पई यहां से पाच बार सांसद रहे पिछली बार सबसे टफ जो मुकाबला था वो रीता भाहुगुणा जूशी के साथ था लेकिन इस बार वो खुद कामिनेट मंतरी है पिछले पांच साल सरकार चली कुछ तो होगा दिमाग में कि इस बार इन वजहों से मैं बोड़ दूँगा नहीं मोदी जीने वैसे राष्ट हित में और जनता हित में दोनों में बहुत अच्छा काम किया है इसलिए हम लोगे चाहते हैं कि एक बार उनकी सरकार और बने पिछले पांच साल में आपके सांसत ग्रह मंत्री राधना सिंग। लखनों में जिस एक्टेक्टेक्शन के साथ लखनों के वासियों ने उनको सांसत बनाया था च्या लगता कि पछले पांच साल मुझे वोगा खरे उतरे हैं किन मसलों को लेकर आपने वोट उस वक्त किया था अब उस समय भर्ष्टाचार बहुत था कांग्रेश की जवाने में तो उससे सारी जनता जो थी उप चुकी थी और उसे देखते हुए अंगोगों ने इनको लाया था खास्ता और से गुंडा इजम वह बहुत कुछ कम हुआ है और हमारे से गुंडे सब करीकर जेल के अंदर हैं इसलिए अजितेश महिला सुरक्षा का जो मुद्धा है और परिवार सहित वोट करने के लिए राधनाथ सिंग पहुचें तस्वीरे लखनाव से चुनाओ लड़ रहे हैं और फिलाल परिवार सहित मद्धान करने के लिए पहुचें हैं राधनाथ सिंग और खास तौर पर जहां पर परिवार सहित पहुचें हैं लाइन में लगे हुए हैं और चुंकि यह तस्वीर बेहत खास होती है मद्दान के दिन जहां पर जब तमाम निता वोट करने पहुंच रहे हैं तो कहिना कि एक संदेश भी होता है हम सब के लिए भी हम भी जरूर मद्दान करें और ऐसे में बेहत जरूरी होता है तो फिलाल तस्वीरे रादनाथ सिंग लाइन में लगकर मद्दान करने के लिए पहुंचे तो रादनाथ सिंग अपने परिवार साथ पहुंचे उनके पीछे उनके बेटे पंकत सिंग भी मौजूद है तो यहाँ पर पंकत सिंग नौइडा से शूंकि विधायक है तो 2017 में विधान सबाद चुनाव लड़े थे जीते और रादनाथ सिंग लखनव से सांसत है ग्री मंत्री ने देश के एक बार फिर से लखनव से ही चुनाव लड़ रहे हैं मत्दान करने के लिए पहुंचे हैं जहां पर फिलहाल अभी मत्दान करेंगे परिवार से पहुंच गए लाइन में लगे हुए तमाम फॉर्मलिटीज जो हैं जो उन्हें पूरा किया जा रहा है और यहां से अब वो निशान जो मत्दान का होता है देखिए तो लग चुका है और अब यहां से ग्रीवन्ची रादनाथ सिंग वोट करने के लिए पहुंचे हैं देखिए तो परिवार के साथ वोट करने पहुंचे रादनाथ सिंग बेटे पंकत सिंग के साथ में और यहां से अब मत्दान हो गया देखिए रादनाथ सिंग ने वोट किया और अब रादनाथ सिंग के बाद दा तो परिवार के लोग मौँचूद हैं वोट करेंगे तमाम लोग भी आपर पहुंचे हैं लंबी लंबी लाएने लगा कर लोग वोट करने के लिए जा रहे हैं देखिए रादनाथ सिंग ने वोट कर दिया तो लखनव से चुनाव लड़ रहे हैं दोजार चौदा में लखनव से चुनाव लड़े जीते लखनव यानि किया अटल जी की विरासत ये देखिए मद्दान का जो निशान है उसे रादनाथ सिंग दिखा रहे हैं कैमरों पर ताकि लोग देखें और ज्यादस ज्यादा लोग मद्दान करने के लिए वहाँ पर पहुंचें तो ग्रीमची रादनाथ सिंग ने बोट डाल दिया है परिवार साहित पहुंचें और बोट डालने के बाद चुंकि मुगली पर लगा निशान भी दिखाते हुए रज़ार आए और अब बादशीत क्या करते हैं क्या कुछ कहते हैं ये भी देखने वाली बात है है रादनाथ सिंग से मिलने वाले लोग रहे देखने के लिए तमाम लोग वहां पर मतढ़े हैं तुद कि मदान करने के हैं लोग 키 पहुचूंच रहा है जो रादनात सिंग से हाथ मिला रहे हैं देख रहे हैं बात्चीत कर रहे हैं तो लम्भी लम्भी लाइने लगा कर लोग मद्दान करने के लिए पहुंश रहे हैं और अब शायद ग्रीमंतिरी कुछ बोले है और चुंकी बीजेपी का बड़ा नाम सरकार में नमबर दू की हैसियत और लखनव से चुनाव लगा है ग्रीमंतिरी रादनात सिंग तो ऐसे में दरसल यह सरूरी हो जाता है आज के दिन मद्दान करना मुद्दे कई हैं मुद्दो को आकर कार आप लोग कितना भुना पाते हैं मुद्दो को लेकर क्या कुछ खास चीजें होती हैं यह देखने वाली बात होगी कॉंग्रेस लेता गुलाम नव्याजाद की तस्वीर आ रही है मद्दान करने के लिए पहुँचे थे परिवार सहे थे और चलिए सीधा रुक करेंगे लखनाओ का उमंग पांडे भी जादा जानकारी के साथ जुड़ गया हैं उमंग लखनाओ की बात करें आफिलाल वोटिंग को लेकर क्या कवरें आप मद्दान केंदर के बाहर भी हैं किस तरह की तस्वीर आ रही हैं दिखाईए बिल्कुल अजितेश मैं आपको बताना चाहूँगा आज लखनाओ में मद्दार हो रहा है पांचवे चरण के तहट मैसे एक मद्दान केंदर के बाहर खड़ा हूँ जहां पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा किस तरह से जो मद्दाता हैं वो मद्दान करने के लिए सु आप देख सकते हैं पूरुष मद्दाता भी हैं सुभे से खड़े हुए हैं आगे जो महिला मद्दाता हैं वो भी सुभे से लायन में खड़े हुए आज इसे बिल्कुल उमांग आगर संभवेत लोगों से बाचीत भी करने कोशिश करिए मुद्दो को समझगे किसे वोट कर रहे हैं सवाल यह नहीं है सवाल यह किन मुद्दो पर वोट कर रहे हैं मुद्दे क्या है 2014 में क्या थे अभी तक कितने मुद्दे बदले अब नया क्या है कि बेलकुल अजितेश हमाई साथ कुछ मद्दाता है सुबह से लंबी-लंबी कतारों में खड़े हैं हम इनसे बात कर रहे हैं कि कुछ बुद्र भी हमाई साथ जड़ा यह बताईए किन मुद्दो को लेकर आजाब मद्दान करने आए हैं अब यह आतुना हम पड़े नहीं है में मालूम है अच्छा आप बताईए किन मुद्दो को लेकर आजाब मद्दान करने आए हैं आप अपने नेता से लखनव में और क्या-क्या विकास की उमीद रखते हैं हम उमीद सिख्षा स्वास सबसे बहते हैं क्या लग रहा है 2014 से अब तक कितना काम हुए लखनव में क काम तो हुए है तो इसलिकारे काम तो करेगी विल्कुल अश्टेश कुछ और मत आता हुसे भी हम बात करेंगे और जानेंगे कि किन मुद्दो को लेकर आज हो यहां पर सुबह से मद्दान करने के लिए खड़े हुए हैं आप बताईएगा किन मुद्दो को लेकर आज हो खुस रहे गरीब आदमी परहसान है बहुत ज़्यादा है बाकी यह सो बोजगार है आदमी बिरोजगार भी बहुत ज़्यादा है यही सब आपते हैं बिल्कुल बहुत अच्छा जवाब दिया आपने आपके हिसाब सभी और किन मुद्दों पे चर्चा होना जरूरी है है और उनके निवारण के लिए क्या कुछ किया जाना चाहिए नहीं हमारा तो करनि मुनलब देखे देश का किसान जो बहुत बहुत हैं जो गरीब है आदमी बहुत इसाल ज़्यादा पर मौसिंगे कुछ लोग चुड़ गए उससके बाद हम एकिए विश्यादी के पास प चलिए मौसन आरे एक बार राज़ात सिंग कुछ बोल रहे हैं इस प्रफ्यासी का करेक्टर रोल लिखने का पूरा का पूरा दिकार अधिया कि जनता ही जाए जानारी जानारी नहीं नहीं तक राजनास्टम पढ़ान से बत्ते दालबर होंगे इस पूरी तरह से कालपनिक प्रस्ट है यह संभोगी नहीं है किसी भी सुरत में हमारे मोडी भारत के प्रफार वरूल लानी कि देखाए कि जो भी गडबंदन के वोड़ देगा वो इस तरसे पाकिस्तान को देना है इस तरह कि किसी के स्टेंट्मेंट पर कोई रियाक्शन न लोगा तरफ देख महा पर पर इरुपयाय सनुर्षित करेंगा है कि मध्दान थे बंचित ना रही है सभी अपना मध्दान करें सब अपनी वार मध्दान करें तो आप सुन रहे थे ग्रिवन स्री राजनात सिंग को मद्दान करने पहुचे और चलिए एक ही मिश्वाजी पहला रेक्षे नहीं ले लेते हैं दो दो चीज़ें निकल कर आई आप एक राजनीती है चूंकि राजनीती में कुछ इस भी संबाव है जो 2014 में रीता मुगरादोर्शी राजनात सिंग के खिलाफ चुना हो लनी थी कॉंक्रिस के टेकेट पर आज के उत्तरवर्देश में कैबिनेट मंतरी हैं और एक सवाल एक पत्रकार ने किया राजनात सिंग सी अब ये भी अगर बहुमत नहीं आया प्रदा दीजिए आप एक अंगली से जो एक बटन दबाते हैं उसकी ताकत बहुत होती है राजनात सिंग ने जो अभी बोला देखे मैं आपको बताओं ये चुनाओ अपकी बार क्यों इंपोर्टेंट है मैं बता दू कोई भी पक्ष या विपक्ष जो भी जीते गा न यह उसके बिजेपी भी जीतती है न तो जो बिपक्ष है उसको और कमजोर करेगी जैसे पिछले पान सालों में बिपक्ष बहुत कमजोर हुई बिजेपी तो वैसे भी काफी एग्रेसिव है अगर बिपक्ष भी आ गया तो बिजेपी भी अगले पान सालों में बहुत कमजोर हुई यानि ये हार जीत की लड़ाई नहीं है, ये अस्तित को बचाने की लड़ाई है, ये इलेक्शन, इसलिए बड़ा इंपोर्टेंट है, रही बात दूसरी देखिए, राजनास सिंग जो बोलते हैं, ये कालपनिक क्वेश्चन है, एक चीज़ से मैं फेवर करना चाहूंगा, ह जब आप सत्ता में होते हैं तो आपके पास मशीनरी होती है, पुरा सिस्टेम होता है, यानी कि जो गौर्मेंट का सिस्टेम होता है, तो प्रत्यक्ष रूप से ये आपकी तागत को कई गुना बढ़ा देती है विपक्ष के साथ प्रॉब्लम यह हो जाती है कि वो सत्ता में नहीं है तो उनके पास मसीनरी का सपोर्ट डायरेक्ट या इंडायरेक्ट वे में नहीं रहता है तीसरी सबसे पार्टी देखे माइक्रो सिंक इनके अंदर कितना अच्छा है कितने मैनेज्ड वे में यह चीजों को करते हैं इनकी इफिसियंसी बढ़ जाती है यानि कि क्रिटिकल से क्रिटिकल कंडिशन में भी यह उसको चैलेंज को मैनेज कर लेते हैं चैलेंज दोनों के साथ हैं देख उन चैलेंजेज को अगर मैनेज करने की एफिसियंसी और टैक्टिस आपके पास है तो आप एक बेहतर रिजल्ट दे सकते हैं तो इसलिए मुझे ये लगता है कि पड़ला जो भारी रहेगा ओवरॉल मैं इंडिया की अगर देखू ठीक है बीजेपी यूपी में हार जाएग लेगी लेकिन गेन कर लेगी मुझे लगता है और इनकी कोशिस यह है कि लास्ट लास्ट इलेक्शन के दो हजार चौदा के स्टेटस को को ये मेंटेन रखें यही इनके लिए सब्सक्राइब चैलेंज चौदा से उननीस तक आती आती सित्थी किस तरह से बदल गए कि होता है जनता भी पॉलिटिक्स के एक पॉलिटिकल हैंग ओवर होता है जनता भी उसमें जूलती रहती है तो तीन साल तक तो जबरजस्त जनता का हैंग ओवर रहा मोधी के सपोर्ट में और ये नए नए चीजे करते रहें सही था या गलत था जो भी था लेकिन अब क्या है कि at least चौथे साल के बाद ये देखा है कि BJP के उपर प्रेशर पढ़ने लगा और प्रेशर किस चीज का पढ़ने लगा प्रेशर इस चीज का नहीं पढ़ने लगा कि बिपक्स जो आरोप लगा रहा है उसको justify करना या clarify करना बिपक्स तो ठीक तरीके से देखा जाए तो question भी करना जो 14 से लेके सत्रा तक जो इन्होंने किया था भाई सत्रा तक तो इनका विजयरत चलता रहा ना यूपी वगरा सब इन्होंने फटा कि तो केशेब परसाद मौर रामंदिर का ही मुद्धा बढ़ा जोर सोर्स उठा दिए अब एक सेचुरेशन लेबल पहुंच जाता ना कोई नए वादे कर रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं क्यावल एक दो मुद्धों पर सुख्ष सासन वगरा यह सब जो इनकी यूएस पी है उसी पर देखे राम मंदिर इनका इतना होट मुद्धा था अबकी बार इन्होंने चर्चा ही नहीं की राम मंदिर की तो अब है क्य जो चीजे यह पहले काट की हाड़ी कितनी बार आप चड़ाओगे तो अब यह क्या कर रहे हैं जैसे डिविडेंट होता है ना हम लोग इंशुरेंस जब करवाते हैं या बैंक में डिपॉजिट करते हैं तो जो इमोशनल मुद्धे इन्होंने डिपॉजिट किये थे इस बैंक में जनता के खाते में अब यह उसके सूद को उसके इंट्रेस्ट को उसके ब्याज को जो है इनकेश करना चाहते हैं इसलिए मैं बोल रहा हूँ जो पहले यह बोलते थे थे अब की बार 400 के पार देखे इनके कई मुद्धे तो अबार्ट हो गए यानि जन्म लेने के पहले चाह महीने साथ महीने पहले तक एक मुद्धा बड़ा जबर्जस चला था एक नारा अपकी बार 400 के पार चोकीदार मैं भी चोकीदार यह चला 4-6 दिन चला वो चाय वाला जो है जो मुद्धा चला था यानि पब्लिक ने जो उसको नेचरली एकसेप्ट किया था उत लिए मैं बोलना हूं कि BJP खुद अपने ही कारणों से सेंडविच हुई पड़ी है BJP के पास यह चैलेंजेज हैं देखें यह सेंडविच कैसे हुई है BJP 2014 की जो परफॉर्मेंस थी उसको रिपीट करना या उसको एकसीड करना उसके साथ अभी तक के जो इनके वादे थे उसको डिलीवर करना यह दो चीज थी इन दोनों चीजों के बीच में BJP सेंडविच हुई पड़ी है तो इसी यह BJP की कंडिशन यह है कि 2014 की कंडिशन को भी मेंटेन कर ले तो मैं बहुत बड़ा मानूँगा एक आपके पास आएंगे मौसन हमारे साथ बने हुए मौसन कु बड़े नेताओं की बात छोड़कर आकरकार लखनों की अवाम कहती क्या है अजी तेश मैं सिधे वोटर से बात करूँगा कि उनके मन में क्या है वोट करने निकल रहे हैं सुबा साथ वज़े का टाइम है मौनी में निकल रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट है महिलाओं का मसला है सेक्यरूटी का मसला है उनसे बात करते हैं मैं मां बताईए कि पिछले पांस सालों में, जिस उम्मीदों के साथ आपने लखनों का सांसत बनाया था, क्या उन उम्मीदों पे आपके सांसत खरे उतरे हैं, महिलाओं के मामले को ले करें। पांस सांसत चुनूंगी, तो इस बार आपके मन में है क्या, मतलब क्या मसला है, क्या उम्मीदे सांसत है, राधना सिंग से हैं, या किसी जो भी है, यहां पर तमाम तरह के प्रत्याशी हैं, क्या उम्मीदे हैं, किन सवालों के साथ आप वोट करने जा रही हैं। अपने मद्दान केंदर पर पहुंच रहे हैं। अबस्तर करण के मकंभ पर वोट करू हैं। अबस्तर करणा क्या हैं, कि जला हैं, क्यादान की जा कि रहें रहे हैं, कि रहें पर प्रत्या ए्क्यां भाफूंग